मंदल का विस्तार हो रहा है क्या लगता है आगामी लोगसवा चुनाव के बाद उनका गटबंदन बना रहेगा या दुबारा वह फिर भाई नितिश कुमार को खुदी नहीं पता है कि वो कहां खड़े है और कहां आप 10 दिन के बाद खड़े रहेंगे पिछले 7 महिना से नहीं मिलेगा जैसे पता चला लोगसवा नजदिक आया डर किमारी आदमी भागा फिर भाजपा में अब भाजपा की मदद से जीत जाएंगे कुछ सीट जीतने के बाद फिर बाद साबनने लगेंगे याब हमसे जादा पॉपुलर कोई नेता नहीं है सचाई यह कि नितिश कुमार के दल जदूई को यह घोसना अभी कर देते हैं लोग सभा के बारे में कहे थे तो भागे डर के मारे अभी घोसना कर देते जदूबी सीट नहीं आएगा चाहे भाजपा के साथ लड़ ले चाहे मोदी जी आके उनका प्रचार करने और भाजपा वालों को भ भाजपा के नेत्रितों को दम है तो घोसित करें कि नितिश कुमार अगला मुख्यमंत्री होगा अचुनाव लड़के दिखा दें विदान सबाका इनको भी अपनी अवकात दिख जाएगी इस बार कि नितिश कुमार को अपने कंदा पर बैठा के तना दिन यह लोग बिहा में नितिश कुमार लड़े इनको 20 सीट नहीं आएगा विदान सभाव में भाजपा के साथ लड़े तो जग फिर से भार के आरजडी के साथ लड़े तो अकेले लड़े तो और दूसरी बात यह कह देते हैं कि भाजपा को दम नहीं है भाजपा को दम नहीं है कि यह घोसित कर दे कि अगला चुनाव नितीश कुमार के चेहरे पर बिर्हान सवा का लड़ा जाएगा अगर यह घोसित कर देंगे तो उनके समधर में हम ख़डा हो देंगे नहीं कर सकता है उनको भी मालूम है कि नितीश कुमार का नाम अगर घोसित किया तो भीहार का जंता सीरे से साफ क कर देगा नितीश को तो साफ करेगा करेगा उनको भी कर देगा